आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आपको एक ऐसी औसधी तेल के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही उप्योगी है यह राहत रूप जो जड़ी बुटियों से बनाया गया है या औसधी हरवल उत्पादन है रात रूप एक ऐरवेदिक तेल है हरवल उत्पादन एक हरवंस राम भगवान दास ऐरवेदिक संस्थान प्राइबेट लिम्टेट उर्दू बाजार गोरखपूर का बना हुआ है यह नेट कॉंस्टेंट की 200 ml का है यह मेरिन इंडिया में बनाया गया है इस पाइरी डेट इसका तीन साल है लगाने के मैं भी आपको बताने जा रहा हूं तो देख लीजिए पहले इसको यह इंगलिस में लिखा है रात रूप यह इसका टेड मार्क है टेड मार्क इसका है यह रजिस्टर्ड नंबर है यह मेडिसीन अर्वेदी हरिबन से राय बनाये है और यह रात रूप तेल बहुत ही उपयोगी है इसको देख लिजिए दोस्तों यह इसका रब्बा है इसको देख लिजिए यहां से इसको देख लेंगे आप कितना महत्तपूर्ण यह तेल है यह सरदर्द पदंदर्द हर रोगों में काम आता है तो इस तेल के बारे में मैं आप कि यह तेल मस्तिक को गरम वक कमजूरी में ताकत सेरदर्द अर्थ कपारी एवंग आँख चे पानी आना रोसनी को बढ़ाना बदन के दर्द में होने वाले में काम आता है यह गिरिने और कटे जले चर्म रोगों के लिए बिशेस लापकारी है दिमाग को ठंडा रखता है बुद्धी को तेज करता है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है जग कटने जलने फोड़ा फुंसी को रूई में भिगा कर खोंड़ले में भी लगा सकते है सरदी, जुखाम, बदन दर्द, ब्लड फेसर, कीड़े, मकोडे, बिच्चु के मारने पर भी इसको आप यूज कर सकते हैं और कान अगर आपका दर्द करता है तो उसमें आप क्या करेंगे कि नीप के पानी से पानी को गरम करेंगे और गरम करने के बाद कान को धोलेंगे और इसमें क्या करेंगे कि ये राहत रूते चार से प्माच बूत डालेंगे तो आपके कान का दर्द खतम जाएगा तो यह तेल बहुत ही उप्योगी है जब बदन दर्द कोई भी दर्द हो इसको आप लगा सकते हैं यह मस्ति को ठंडा करता है आराम देता है दिमाब को भी तेज करता है रातरू तेल बहुत ही उप्योगी है और सथी युक्त है यह हरबल तेल है यह जड़ी भूटियों से मिलके बनाया गया है देख रहे है आवला काली मेरिस्च पीपल बैत तरह तरह के इसमें जड़ी बुटियों से मिलके बनाया गया है रात रूप तेल यह बहुत ही उप्योगी है मैं आपको तो सब कुछ बता दिया हूँ कि एक तेल के अनेकों फायदे हैं और मैं आपको इससे ज़्यादा तो कुछ बताने ही जा रहा हूँ क्योंकि रात रूप तेल पहुत ही उप्योगी है इसी के बाद मैं अपने चानल में जो वीडियो दिखा रहा हूँ अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और जो नए उज़र हैं वो सब्सक्राइब कर लेंगे जो पुराने उज़र हैं जो सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लाइक कर देंगे जैहिन धन्यवाद